हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। आज मैं कैसीनो के ऊपर एक ऐसी बात बोलने जा रहा हूँ, शायद कुछ लोगों के लिए तो वो आ, कोई नई बात नहीं होगी और वो समझ जाएंगे, पर मैक्सिमम लोगों को शायद वो बात ना समझ में आए या मजाक लगे या हंसी में उड़ा दे वो, पर बहुत इंपॉर्टेंट बात है। आप लोग जो भी गैम्बलर लोगों की बात कर रहा हूँ, जो भी gambling से जुड़े हुए लोग हैं, जो हार चुके हैं, बर्बाद हो चुके हैं, क्योंकि मैं हमेशा कहता हूँ कि जुआ छोड़ दो, ये बर्बाद कर देगा आपको, ये खा जाएगा आपका सारा पैसा, मान सम्मान इज्जत सब कुछ ले जाएगा, कहीं का नहीं छोड़ेगा। जीत गए तो भी किसी को डंके की चोट पे नहीं कह सकते कि हमने इस जगह से पैसा कमाया, और एक दिन जीतने को जीतना नहीं बोलते हैं। जुआ एक ऐसी चीज है कि उसमें जितना मर्जी कमा लो, हमेशा ये डर बरकरार रहेगा पैसा जाने का। जो कुछ लोग ऐसे हंसते जगह में जो झूठ बोलते हैं कि हम इतना प्लस में उतना प्लस में, कोई प्लस में नहीं, 98% से ज़्यादा लोग माइनस में हैं, और जो 2% की कैटेगरी में आते हैं वो भी कोई बहुत बड़ा प्लस में नहीं है। जैसे मैं, आप मुझे नहीं मालूम आप मेरे बारे में क्या सोचते हो, पर मैं कोई बहुत बड़े प्लस में नहीं हूँ कि मैंने करोड़ों रुपया कमा रखा है, नहीं, मैंने केवल अपना गया हुआ पैसा लेके आया और उसके बाद में मुझे कभी कोई जरूरत होती है तो मैं उतना ही प्ले करके थोड़ा बहुत पैसा अपना वो काम चला करके बंद कर देता हूँ। फिर मुझे जब दो एक महीने, दो महीने, तीन महीने बाद जरूरत पड़ती है फिर मैं जाता हूँ। ऑनलाइन से मैं बहुत दूर रहता हूँ। तो अब आती है बात मैं जिस टॉपिक पर बात करना चाहता हूँ। मैंने हमेशा gambling को, जुए को माइंड गेम के तौर पे देखा है। मैंने इसको कभी भी ट्रिक और स्ट्रेटेजी से जीतने वाला नहीं माना है, क्योंकि ट्रिक और स्ट्रेटेजी से आप एक दिन जीत लोगे, उस जीत को कैसे डाइजेस्ट करोगे, वो जीत का एंकर भाव आपको अगले दिन उससे बड़ा खिलवाएगा और आपको हरवा देगा। तो मैंने हमेशा इसको माइंड गेम के तौर पे समझा, इसीलिए मैंने इंडिया के अंदर मेरा पहला चैनल ऐसा है, लगभग डेढ़ साल पहले मैंने पहली बार, मतलब मैंने पूरी रिसर्च के दौरान मेरे को कोई चैनल ऐसा नहीं मिला जो gambling को साइकोलॉजी और माइंड गेम से जोड़ के देखता हूँ। बाकी जितने भी चैनल तो बहुत थे, बहुत थे चैनल, और उन्होंने बस केवल एक ही बात करी कि जी ये हमारा कोर्स ले लो, ये ट्रिक स्ट्रेटेजी से जीत जाते हैं, ये नंबर आने पर ये लगा देना, आओ हम आपको बताते कैसे जीतते हैं। इस मैंने हमेशा बोला कि एक माइंड गेम है ये, तो माइंड गेम को हमेशा साइकोलॉजी से समझा जाता है। तो मैंने हमेशा अपने मेन जो चैनल है मेरा ट्रैवल एंड नॉलेज, जिस पर मैं अब तो कैसीनो के वीडियो नहीं डालता हूँ, पर पहले के वीडियो चल रहे हैं सारे उसमें, तो वहां पर मैंने साइकोलॉजी ऑफ कैसीनो की प्लेलिस्ट बनाई, आप चाहो तो जाकर के देख लेना, ट्रैवल एंड नॉलेज उसका नाम है। ज़्यादातर यहाँ के जो प्लेयर्स हैं उन्होंने वो, यहाँ के जो subscribers हैं इस चैनल के, उन्होंने वो चैनल को सब्सक्राइब किया ही हुआ है। मतलब मेरे जितने भी चार पांच चैनल है सब पे सब लोग ज़्यादातर जुड़े हुए हैं। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि मैंने जितने भी गैम्बलर्स को देखा ना, वो हार रहे हैं ट्रिक और स्ट्रेटजी और लालच और डर की वजह से, ये तो ठीक है। पर मैंने देखा कि माइंड गेम को मजबूत करने के लिए लोग बोलते हैं हमें ये बताओ माइंड को कंट्रोल कैसे करें। सबसे जरूरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि माइंड को कंट्रोल करने के लिए माइंड का फिट रहना बहुत जरूरी है।
मैं आपको जितना मर्जी स्ट्रेटेजी ट्रिक बता दूँ माइंड को कंट्रोल कैसे करना है, अगर आप मेंटली फिट नहीं हो, मैं मेंटली फिट की बात कर रहा हूँ, मेंटली वीक की नहीं बात कर रहा हूँ। आप मेंटली बहुत स्ट्रांग हो पर फिट नहीं हो, आप बात समझो। आप, आप मेंटली वीक मतलब मंद बुद्धि, मेंटली स्ट्रांग मतलब अकलमंद। मैं कह रहा हूँ कि इसका मतलब ये तो नहीं कि सारे मूर्ख लोग ही जुआ खेलते हैं। हाँ, इसमें कई लोग ऐसे मिले जो अपनी अपनी फील्ड में बड़े कामयाब है, बहुत दिमागदार है। मेंटली स्ट्रांग व्यक्ति अगर मेंटली फिट नहीं है, ध्यान समझ से समझना इस बात को, तो भी वो कंट्रोल नहीं कर पाएगा, क्योंकि ये बहुत सेंसिटिव इशू है। तो मेंटली फिट से मेरा क्या मतलब है? तो मेंटली फिट कब होता है आदमी? जब फिजिकली फिट होता है। ऐसा कभी नहीं होगा कि फिजिकली तो वो मोटा है, तोंद निकली हुई है, आलसी है, छत्तीस बीमारियां लगी हुई है और मेंटली बड़ा स्ट्रांग है। अरे अगर ढंग से सुबह आपका पेट साफ ना हो, आपको कब्ज हो ना, तो भी आप ढंग से सोच नहीं सकते, आपका दिमाग राय नहीं अच्छी बनाएगा या गलती कर देगा या एक्शंस में गलती कर देगा। आप ये बात जानते हो भली बात ही। इसीलिए मैं कहता हूं कि आपको हमेशा मेंटली फिट रहना है। मेंटली फिट रहने के लिए फिजिकली फिट रहना है। इसके लिए आपको एक्सरसाइज करनी पड़ेगी। मैक्सिमम 98% इंडियन, मैं स्पेशली इंडियन की बात करूँ कि मैंने सबसे ज़्यादा gambling इंडियन इंडिया में करी है या नेपाल में करी, तो नेपाल में भी ज़्यादातर इंडियंस ही ज़्यादातर खेल रहे होते थे, चाइनीज़ और जापानीज कोरियन कम होते थे। मैंने इन लोगों में एक चीज़ पाई है कि ये लोग फिजिकली फिट नहीं रहते, बहुत कम, मतलब एक परसेंट ऐसे मुझे लोग मिले हैं gambling के दौरान, अक्सर मिले हैं मतलब रेगुलर बेसिस पे, जो बिल्कुल फिजिकली फिट है, जिनकी बॉडी देख के लगता है कि एकदम फिट है, जिम विम जाते हैं, वर्कआउट करते हैं या कोई योगा करता है, कुछ भी, मतलब लगता है कि हाँ ये फिट है। ऐसे एक परसेंट ही लोग मिले हैं। वो जो मेंटली फिजिकली फिट होता है वो मेंटली फिट होता है। अब इसका मतलब ये नहीं कि फिजिकली फिट हो गए मेंटली फिट हो गए तो आप कभी हारोगे नहीं, ये नहीं मैं कहना चाह रहा, पर संभावनाएं बहुत ज्यादा होंगी आपकी जीतने की, हारने की अमाउंट बहुत कम होंगे, आप कम हारोगे क्योंकि आपका दिमाग फिट है, वो ऑब्जर्व ज्यादा बढ़िया कर सकता है, ज़्यादा अच्छा सोच सकता है। पर आप देखो gambling के अंदर क्या होता है, कसिनोज में मैं जाता हूँ, खा खा के कैसीनो का फ्री का माल खा खा के उनकी हालत ऐसी हो चुकी है कि गाल गर्दन तो गायब हो गई, गाल ऐसे लटक रहे हैं, गा ये क्या बोलते हैं, चिन बोलते हैं ना इसको, ये लटकी पड़ी है, गर्दन नहीं दिख रही है, गाल लटके पड़े हैं, फ्री का गुटखा मिल रहा है खा लो, फ्री की सिगरेट मिल रही है दो दो सिगरेट पी लो, खूब खा रहे हैं, ये भी खा रहे हैं वो भी खा रहे हैं, फिर बाद में गर्म पानी में नींबू निचोड़ के भी पी रहे हैं, सारे चोचले उनको वहां याद आएंगे। आते हैं एकदम फिट फैट बन के, मतलब फिट फैट मतलब कपड़ों से बढ़िया एकदम प्रेस व्रेस करके, और भाई यहाँ भाई यहाँ भाई यहाँ भाई करके एंट्री करते हैं। फिर उसके बाद में वहाँ पे थोड़ी देर बाद दारू मंगाते हैं, जुआ खेल रहे हैं, दारू पी रहे हैं, उल्टा सीधा खा रहे हैं पी रहे हैं, दो पैक पीने के बाद में अब उनसे बड़ा बादशाह कोई नहीं होता। फिर उनके वो शर्ट का एक बटन खुलता है, फिर दो बटन खुलते हैं, तोंद बेल्ट बेल्ट के अंदर से शर्ट बाहर निकली होती है, खा रहे हैं कुछ यहाँ लग रहा है, मोबाइल जेब से मोबाइल बाहर लटका पड़ा है, ये हालत हो जाती। मैं सोचता हूँ कि यार हार या जीत, पैसा आया गया वो अलग बात है, ये इन्होंने शरीर का क्या नाश पीट लिया है। अब जिसका शरीर ही ऐसा हो, जिसका पूरा फोकस ही शाम की दारू हो, वो क्या वहाँ पर बैठ करके ऑब्जर्व करेगा, कैसे वो पैटर्न को पकड़ेगा, कैसे वो एग्जिट टाइम डिसाइड करेगा, कब मुझे भागना है यहाँ से, कब मुझे यहाँ पर टिके रहना है, आज दिन मेरा नहीं है या आज ही दिन मेरा है, ये कैसे डिसाइड करेगा। वो तो आया, आते ही उसने बियर ऑर्डर करी, दारू ऑर्डर करी, खाया पिया, बस नशे में आके वो जुआ खेल रहा है। तो देखो, शराब पीना एक अलग चीज है, जुआ खेलना अलग चीज है, दो अलग चीजों को मिक्स मत करो, दोनों ही जहर हैं, बहुत खतरनाक, दोनों को मिक्स करोगे तो फिर तो कोई भी नहीं बचा सकता। शराब पीनी है बार में जाओ, जुआ खेलना है कैसीनो में जाओ। ध्यान से समझो, दारू पीनी है बार में जाओ, बार बार बनाना दारू बियर पीने के लिए, कैसीनो बना जुआ खेलने के लिए। कैसीनो में दारू क्यों पीते हो, कैसीनो में बियर क्यों पीते हो, वो भी फ्री की। तो कैसीनो वाला पागल है, उसको मालूम है कि ये पी करके यहाँ बहकेंगे और यहाँ गलतियां करेंगे, नहीं तो वो कोई हम उसके दामाद थोड़ी हैं जो हमें पकड़ पकड़ के ला करके वो हमें दारू मुर्गे खिला रहा है, वो हम वो कोई ससुराल वाला है हमारा। तो आप बात समझो, तो फिजिकली फिट रहने की कोशिश करो, दारू और gambling को एक साथ मत करो। दारू को जितना कम कर सकते हो, अल्टरनेट डे पे कर सकते हो वो करो, वो भी नहीं कर सकते हो, नहीं या कर सकते हो वो आपकी मर्जी है, पर दारू और gambling को एक साथ मत करो। बहुत खतरनाक कॉकटेल होता है gambling और अल्कोहल, इनका कॉकटेल बहुत खतरनाक होता है। अभी और फिजिकल फिट रहने की कोशिश करो, शाम के वक्त मत खाओ या कम खाओ, अन्न रात को मत खाओ, एक्सरसाइज करो, जिम जाओ। अगर जिम नहीं जा सकते हो किसी भी कारण की वजह से, तो सूक्ष्म व्यायाम होते हैं जो आदमी सुबह उठ के अपने घर में ही कर लेता है, वो करो, योगा करो। इससे जो बॉडी में जो डेड सेल है, चर्बी लटक गई है, खाल डेड पड़ी है, जिंदा लाश बने हुए मुर्दों की तरह दिख रहे हो, वो सब खत्म होगा, चेहरे पे ग्लो आएगा, फिजिकली फिट दिखोगे, एनर्जेटिक रहोगे, ब्लड सर्कुलेशन बढ़िया चलेगा, तो दिमाग भी अच्छा काम करेगा। नहीं तो मालूम तो है कि क्या नतीजा होना है, क्या करना है, क्या नहीं करना है, पर एक्शंस नहीं कर पाओगे, शरीर ढीला पड़ा हुआ है, उसकी वजह से दिमाग भी सुस्त पड़ा हुआ है। तो मेरा ये कहने का मतलब है कि फिजिकली फिट रहना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि gambling जैसे मेंटल गेम को काबू में करने के लिए आपका मेंटली फिट होना बहुत ज़रूरी है, और बिना फिजिकली फिट हुए मेंटली फिट नहीं रह सकते। मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरी ये बेकार की बात आपके समझ में आएगी। फिजिकली फिट रहना, ये नहीं कि आप ऑनलाइन भी जो लोग कर रहे हैं, इधर से सिगरेट पी रहे हैं, उधर से ऑनलाइन जुआ खेल रहे हैं, इधर से दारू पी रहे हैं, ऑनलाइन जुआ खेल रहे हैं, खाना खा रहे हैं तो ऑनलाइन जुआ खेल रहे हैं। नहीं, जब जब जुआ खेल रहे हो, पहली बात तो जुआ खेलो ही मत, वो तो बिल्कुल ही वो है। पर मैं बात करूँ कि जो नहीं छोड़ पा रहे उनके लिए, कि अगर नहीं छोड़ पा रहे तो कम से कम कॉन्सेंट्रेशन के साथ तो करो, फोकस के साथ तो करो, एक वक्त पर एक ही काम तो करो, तब देखना आपकी गलतियां दस में से आठ गलतियां आप पकड़ लोगे और होने से पहले ही रोक लोगे।
पर आप तो व्यस्त होते हो, गाने सुनते हुए गैम्बलिंग कर रहे हो, ध्यान भटक रहा है, नहीं आप प्रॉपर। बाकी मैं अगले वीडियो में आपको ऑनलाइन के लिए क्या-क्या प्रिकॉशंस लेने चाहिए वो बताऊंगा। Okay, good bye, thank you.